वहीं सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को UP board of Madrasa education act 2004 को असंवैधानिक करार देने वाले इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी। इसके साथ ही केंद्र और UP सरकार से 31 मई तक जवाब मांगा है। कोर्ट का कहना है कि हाईकोर्ट के फैसले से 17 लाख छात्रों पर असर पड़ेगा। छात्रों को दूसरे स्कूल में ट्रांसफर करने का भी निर्देश देना ठीक नहीं है। 22 मार्च को इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने UP मदरसा एक्ट को असंवैधानिक घोषित कर दिया था। कोर्ट ने कहा था कि ये धर्म निरपेक्षता के सिद्धांत का उल्लंघन है। साथ ही UP सरकार को एक स्कीम बनाने को कहा कि ताकि मदरसों में पढ़ रहे छात्रों को औपचारिक शिक्षा प्रणाली में शामिल किया जा सके। सुप्रीम कोर्ट के chief justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने याचिका पर सुनवाई की। बेंच ने कहा कि हाई कोर्ट प्रथम दृष्टया सही नहीं है। ये कहना गलत होगा कि ये एक्ट धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन करता है। UP सरकार ने भी हाई कोर्ट में एक्ट का बचाव किया था।